रेज्वेज में सफर करना तो हम सब को पसंद है बट क्या हो जब आप ट्रैन में ट्रेवल कर रहे हो। और आपको पता है कि आगे जो आने वाली स्टेशन है ना उसमें ऐसी कई आत्माएं मन रा रही है जो वही कटकर मरी हुई है। अब आप क्या करोगे सुनने में एक इस्टोरी की तरह लगता है, बट इंडिया में एक ऐसा railway station है जो कि भारत में जितनी station है न उन में से यह सबसे हंटेड इस्टेशन है, और ये चोटा सा railway station सिर्फ है एक आत्मा की वज़ा से 42 सालों तक बंद रहा, कहानी ये है कि 1960 में वेस में बनाया गया था ताकि गाव के लोग जो है वो जल्दी से बोट कर सके ट्रेन को फिर अचानक से खबर आई के एक लड़की ट्रेन को बोट करते समय सायत दोड़ते हुए चड़ रही थी तो वो मर गई 9060 में यहाँ पर घटना हुई बट 1967 में साथ सालो बाद वहाँ के जो इस्टेशन मास्टर था ना उसको हर रात को एक लड़की दिखती थी पहले दिन दिखी कि ओ ट्रेन को दड़ड़ के चड़ने की कोशिस कर रही है उसको लगा कोई होगा रियल लड़की फिर दूसरे दि जब ट्रेन आई तो फिर भी वही देखा तो समझ नहीं पा रहा था कि क्या हो रहा था उसके बाद पता नहीं ऐसा क्या हुआ कि उसी स्टेशन मास्टर की माउथ हो गई उसके बाद जो भी वहाँ आता सब के साथ बुरा होने लगता फिर 1967 के एंड में जाके टिकट टार वेटिंग हाले सब चीज बंद कर दिया गया खौप इतना बढ़ गया था कि उस टाइम जब एकाद दो ट्रेन जाता था ना तब जो ड्राइवर था वो देखता था कि बेगुन को डार आने वाला है तब वो ट्रेन की स्पीट को पुरा डबल कर देता था और सारे पै से बात की गई वहां के एमेले से बट उन लोगों का कहना था कि जो लोग बुर रहे हैं वो गलत नहीं है बट फाइनली टूथ हाउजट नाइन में जाकि ममतब एनर्जी जो की उस टाइम रेलवे मिनिस्टर थी फाइनली उन्होंने इस स्टेशन को ओपन करवा दी तब से यह इस्टेशन खूला हुआ है और जब यहिए इस्टेशन खूला तब से अवी तक एक्टिव है अभी के टाइम पे वहां दिन में ट्रेन तो आता जाता रहता है बट रात के टाइम में लोग आज भी उसी खब में रहते हैं और रात में अभी भी लोगों को पयरा नुमल एक्स्प्रियेंस होता है तो ये था पूरे इंडिया का सबसे हांटेड इस्टेशन जो की 42 सालों तक बंद रहा सोच सकते हो कुछ तो था वहां वीडियो को सेर जरूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकोनान जरूर कर लेना